तो आज की जो हमारी पहली जानकारी है आप सबके लिए बकरियों में टीकाकरण के महत्व और आवश्यकता के बारे में।
जहाँ तक हम टीकाकरण की बात करें तो टीकाकरण तो सभी समय बहुत ज़रूरी है। और जैसे हम टीकाकरण के साथ साथ मैं आपको डिवॉर्मिंग के बारे में भी बताऊँगी, कृमिनाशक के बारे में। क्योंकि जब तक कृमिनाशक अगर आपका, आपके बकरी का नहीं हुआ है तो वैक्सीनेशन का कोई उतना महत्व नहीं होगा। और वैक्सीनेशन जो है आप प्रॉपर टाइम पे करवाते हैं। आजकल तो जितने भी किसान भाई बहन हैं वो सभी जान गए हैं कि समय पे टीकाकरण क्यों करते हैं। लेकिन किसान भाइयों एंड बहनों, मैं आपको एक और आवश्यक बात बताना चाहूँगी कि जैसे अभी बारिश का मौसम है तो बारिश के मौसम में आप ये जान लीजिए कि चाहे वो हमारा जानवर बकरी हो, गाय हो, भैंस हो या कोई हो, तो उसमें जो है बीमारी की जो है वो ज़्यादातर इस मौसम में लगती है। तो इसके लिए बचाव के लिए हम वैक्सीनेशन जो टीकाकरण की बात कर रहे हैं वो पहले ही कर देते हैं। अभी के मौसम में जो एक बकरियों में खासकर एक जानलेवा बीमारी जो आती है जिसको हम पीपीआर कहते हैं, उसका टीकाकरण हम समय पे कर देते हैं। जब आउटब्रेक पीपीआर की होती है और जिस जगह पे वैक्सीनेशन नहीं हुई होती है तो उसके कारण क्या होता है कि जब पीपीआर की आउटब्रेक होगी तो एक रात में ही पूरे गाँव की बकरियाँ मर सकती है। तो इसको रोकने के लिए तो सबसे अच्छा तरीका है पीपीआर वैक्सीनेशन। और अगर ये हो जाए, उसके होने के बाद तो काफ़ी मुश्किल है बकरियों को बचाना, तब भी हम अपना जो जो बकरी स्वस्थ है उसको हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। हम ये कर सकते हैं कि अगर आउटब्रेक पीपीआर की हो गई है तो आप अपने जो बकरियाँ हैं उसको गाँव के एक अलग से कोने में ले जाएँ, जहाँ पे जहाँ पे कोई स्वस्थ बकरियाँ ना आती हो, उस कोने को चारों ओर से चूने के छिड़काव से गोल बनाकर उसे घेर दें। जो इंसान बीमार पशु को देख रहा है यानी बकरियों को देख रहा है, वो स्वस्थ पशु को नहीं देखेगा। खान पीन, दवा जो भी आप बीमार बकरियों को दे रहे हैं वो इंसान स्वस्थ बकरी को नहीं देगा। अब जो खान पान की बात कहें तो जब बात बकरी पीपीआर की आती है तो बकरी के मुँह पे छाले हो जाते हैं, तो छाले होने के कारण वो खाना अच्छे से खा नहीं पाती। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि गाँव में बहुत सारे नीम के पेड़ होते हैं, नीम का पेड़ है, नीम के पानी को खूब अच्छे से उबालना है, उबाल के उसके मुँह को पूरे अच्छे से धोना है और पैर को भी धोना है, क्योंकि जो वेसिकल्स जो फुंसी फो, फोड़े हो जाते हैं मुँह में और पैर में, उससे वो काफ़ी आराम मिलेगा। दूसरा बोरोग्लिसरीन, उसके मुंह पे लगाना है ताकि उसकी जो फुंसियाँ हैं वो थोड़ा कम हो और वो खा सके। एफएमडी हो गया जिसे हम खुर पका मुंह पका रोग कहते हैं, इंटेरोटॉक्सीमिया हो गया और आपकी पॉक्स, ये जितनी भी वैक्सीन है ये हम तीन महीने के ऊपर की आयु से हम शुरू कर देते हैं। पहला जो वैक्सीनेशन होता है एफएमडी का वो हम चार महीने की आयु में देते हैं। फिर जो होता है पीपीआर, पीपीआर जब हम देते हैं तो पीपीआर के जस्ट वन मंथ के बाद हम इंटरोटॉक्सीमिया देते हैं। फिर उसके बाद हम इसी प्रकार से गॉट पॉक्स देते हैं और सीसीपीपी देते हैं। क्योंकि क्या होता है कि ये जितने भी वैक्सीनेशन प्रोग्राम हैं जो गोट में हम चलाते हैं वो तीन से चार माह की आयु के ऊपर ही चलाते हैं। और ये सारे वैक्सीनेशन प्रोग्राम चलाने से पहले ज़रूरत है डिवॉर्मिंग की, जो कि बकरियां जब वन मंथ की होती हैं, जब बाहर चढ़ना शुरू करती हैं वो, तब जो पैरासाइट्स के इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसीलिए हम उनमें डिवॉर्मिंग करते हैं। और जो मैंने कहा पीपीआर, पीपीआर का वैक्सीनेशन साल में एक बार ज़रूर होना चाहिए।